हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी आज हम बात करेंगे विलियम बिलेक की पोयम दासी क्रोज के बारे में विलियम बिलेक का जनम 28 नवंबर 1757 में हो था उनकी टेथ हुई थी 12 अगस्ट 1827 वो एक इंग्लिश पर थे रोमेंटिक एज के रोनने सॉंग्स ओफ इनोसेंट से ता मैरीज ऑफ हेवन एंड हैल दा फोर्ज वास जैरुषेलम इस तरह से चले फ्रेंड्स बात करते हैं था सिक्रोज की सिक्रोज लिखा गया था 1789 में और इसको पब्लिश किया था सॉंग्स ओफ एक्स्पीरियंस नाम के कलेक्शन में 1794 में यह एट लैंस की पोयम है न इन्विजिबल वोम देट फ्लाइज इन दा नाइट इन दा हावलिंग स्ट्रॉम तो फ्रेंड्स यहां पर पोएट ने बोला है रोज के लिए कि है कि रोज तुम्हारे पास तुम बिमार हो और तुम्हारे पास एक इन्विजिबल कीड़ा आया है जो की रात की अंधेरे में आया है यानि कि रात की अंधेरे में जब तूफान आया तो एक कीड़ा जो इन्विजिबल था दिखाई ने दिया वो तुम्हारे पास आ गया है नेक्स्ट पेराग्राफ में देखते हैं है's found out the bed of crimson joy and this his dark secret love does thy life destroy और जो कीड़ा है उसने तुम्हारा पैड ढूड लिया है यानि रोज के लिए बोला जा रहा है कि तुम्हारा पैड ढूड लिया यानि कि जहां पर तुम उगे हुए हो उस crimson जो एको crimson जो है वो डार्क सीक्रेट लव डस्ताइल लाइफ डैस्टोए और उसकी डार्क सीक्रेट लव यानि की ऐसा प्यार जो कि सच्चा नहीं होता उसने वह तुम्हारे लाइफ को क्या कर देगा डैस्टोए कर देगा तो फ्रेंट्स यहां पर पोईट ने जो बताया हुआ है एक रोज की की बारे में एक वोम की बारे में बता रहा है रोज सिंबल है आपका लव का और वोर्म सिंबल है इविलनेस का यानि की की जो कीड़ा है वह सिंबल है आपका सेलफिशनेस का यानि की जो हमारे अंदर प्यार होता है वह सेलफिशनेस के कर डैस्टोए हो जाता है इसके जिसमें वूमेन की लाइफ किस तरह से टेस्ट रो हो जाती है यानि कि एक अंसक्सेस्फुल वूमेन की लाइफ जो होती है उसके बारे में से सिंबलाइज किया गया है तो फ्रेंट्स आपको कैसे लगी मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताएगे का थैंक यू